अकाश्वाणी भुपा से प्रस्तुत हैं प्रादेशेक समाचार नमस्कार समाचारों के साथ मैं सेयुकता बैनर जी पहले मुख्य समाचार नागरिक्ता संशोधन कानून पर भाजपा का देश्व्यापी जागरुकता भियान दस दिन में तीन करोड परिवारों से संपर्क का लक्ष कानून के विरोध में कल राजगाट पर धरनादे की कॉंग्रिस खादी सुरक्षा को प्रभावी बनाने के लिए इंदोर जवलपुर सहित पांच शहरों में जल शुरू होंगी पांच नई प्रयोक शालाए बोपाल में आयजित किये जा रहे अंतराशिय वन मेले का आज अंतिम दिन भारत और विस्ट इंडीस के बीच नर्नायक तीसरा और अंतिम वन डे आज और हमारी विशेश श्रिंखला अची खबर में आज सुनिए नर्सिंग पुर्जिले में एक शिक्षक द्वारा बुक बैंक बनानी की पहल पर विशेश रिपूर्ट अब समाचार विस्तार से भारती जंता पार्टी ने नागरिक्ता संशोधन अधिन्यम के बारे में लोगों को जागरुक करने के लिए एक जन संपर्क कारिक्टम शुरू करने की घोशना की है नई दिली में कल समवादाताओं से बाचीत में पार्टी महसचव भूपेंद्र यादव ने कहा कि अगले दस दिनों में पार्टी CAA के बारे में खरीब तीन करोड से अधिक परिवारों से संपर्क करेगी उन्होंने कहा कि भाचपा नए कानून के बारे में लोगों को जानकारी देने के लिए प्रतेइक जिले में रैली का आयोजन करेगी और पूरे देश में धाई सो से अधिक समवादाता सम्मेलन करेगी शुयादव ने विपक्षी दलो विशेशकर कॉंग्रस पार्टी पर अधिनियम के बारे में गलत सूचना फैलाने का आरोप लगाया वहीं कॉंग्रस द्वारा कानून के विरोध में कल नई दिली स्थित राजगाट पर धरना प्रदर्शन किया जाएगा इधर प्रदेश कॉंग्रस द्वारा भी 25 दिसंबर को राजे के सभी जिलों में शांती पूर अंदोलन किया जाएगा भरती जिंता पाटी के राश्य कारेकारी अध्यक्ष जेपी नड़ा आज अंदोर दौरे पर आ रहे हैं कारेकारी अध्यक्ष बनने के बाद श्री नड़ा की ये पहली अंदोर यात्रा है इस दोरान वे सिंधी और सिक समाज सहित ऐसे लोगों से मुलाकात करेंगे जो कई वर्षों से नागरिक्ता कानून की प्रतीक्षा कर रहे थे श्री नड़ा राजीव गांधी चौराहस थे टेक गादन में पार्टी के जन प्रतिनधियों, पदाधिकारियों और कारेकर्ताओं को सम्बोधित करेंगे जबलपूर में नागरिक्ता संशोधन कानून के विरोध में हुए प्रदर्शन के बाद अब हालात नियंत्रण में है शुक्रवार को प्रदर्शन के दौरान पत्राव की घटना के चलते शहर के चार थानाक्षेत्रों में कर्फ्यू लगा दिया गया था हमारी समवादाता ने बताया है कि कल कफ्यू में धेर घंटे की धील दी गई थी वहीं एहतियातन इंटरनेट सेवा को बाधित किया गया जिला कलेक्टर के हवाले से उन्होंने बताया कि कहीं से भी किसी अप्रिय घटना की सूचना नहीं है जबलपूर में रानी दुर्गावती विश्व विद्याले में कल आयोजच सभी परिक्षाय रद्द कर दी गई इसके अलावा स्कूल और आंगनवाडी केंद्र भी बंद रहे प्रादेशिक समाचारों में हमारी श्रिंखला जानना जरूरी है के जरिये हम आपको उन समसामाईक विश्यों की वास्तविक्ता से रूबरू कराते हैं जनके बारे में पूरी जानकारी के अभाव में आम लोग सुनी-सुनाई बातों के आधार पर अपनी धारना बना लेते हैं तो आईए हैं आज जानते हैं नागरिक्ता संशोधन कानून को लेकर फैली एक और भानती और उसकी असलियत के बारे में नागरिक्ता संशोधन गानून को लेकर एक भ्रहम यह भी है कि यह देश के मूल नागरिकों और खासकर मुस्लिम समुधाय के हितों पर फर्क डालेगा जबकि बास्तिविक्ता यह है कि इस कानून से देश के मूल नागरिकों के हितों पर कोई आच नहीं आएगी बलकि इसका मकसद पाकिस्तान, बांगलादेश और अफगानिस्तान से 31 दिसंबर 2014 तक धार्मिक उत्पिलन के चलते आने वाले हिंदू, सिख, बौध, जैन, ईसाई और पार्सी समुदाय के शरनार्थियों को नागरिकता देना है स्वास्तमंत्री तुलसीराम सिलावट ने कहा है कि प्रदेश में पिछले जुलाई महीने से शुरू किया गया शुद्ध के लिए युध अफियान लगाता जारी रहेगा उन्होंने पछले पांच महीने में की गई कारेवाहियों की जानकारी देते हुए बताया कि मिलावटी सामान बेचने वाले 40 मिलावट खुरू के विरोधर रासुका की कारवाई की गई है शुसलावट ने बताया कि खादिय सुरक्षा की कारेवाही को प्रभावी बनाने के लिए आगामी एक साल के भीतर इंदोर, जबलपर, सागर, उज्जैन और ग्वालियर में प्रयोक्षा लाय शुरू की जाएंगी ये प्रयोक्षा लाय शुरू होने पर खादिय पदार्थों की जांच रिपोर्ट तीन दिन में प्राप्थ हो सकेगी विधि विधाई कारेमंद्री पीसी शर्मा ने कहा है कि पॉक्सो एक्ट के प्रक्रणों में ट्रायल जल्दी करवाने की पहल किया जाना अत्यानता आवश्यक है भोपाल में कल पॉक्सो एक्ट संबंधी लोक अभियोजन की विधिक कारिशाला का शुभारंब करते हुए उन्होंने लोक अभियोजन अधिकारियों से कहा कि डिने रिपोर्ट प्राप्त करने में होने वाले विलंब को कम किया जाए ये समाचार आप आकाश्वानी भोपाल से सुन रहे हैं हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुवधा के नुसार सुन सकते हैं ये समाचार बुलिटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेस्बुक पर AIR News भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट newsonair.nic.in पर या AIR News आप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है भोपाल में आयज़त किये जा रहे अंतराश्य वन मेले का आज अंतिम दिन है मेले में अब तक लगभग 36 लाग के वन और हरबल उतपादों से निर्मत और शधियों की बिक्री हो चुकी है मेले में स्थापत 32 OPD में भारी तादात में नगर और आसपास के क्षेत्र के आगंत को द्वारा निह शुल्क चिकित सकीय परामर्ष लिया जा रहा है समापन सबारहों में मेले के स्टॉलों की साथ सज्जा और प्रस्तूती करण के लिए स्टॉल धरकों को पुरुस्कृत भी किया जाएगा तीन एक दिवसी मैचों की श्रिंखला के निरनायक मुकाबले में आज भारत का मुकाबला कटक में विस्ट इंडीस के साथ होगा ये मैच दिन में एक बज़ कर 30 मिनिट पर शुरू होगा आकाश्वानी से इस मैच का आँखों देखा हाल प्रसारित किया जाएगा अकाश्वानी भूपाल के प्रादेशिक समाचा रेकांच की विशेश श्रिंखला अच्छी खबर के 24 वे अंक में आज सुनिये नरसिंग पुर्जिले में एक शिक्षक द्वारा बुक बैंक बनानी की पहल पर विशेश रिपोर्ट अच्छी खबर में आप हर रविवार रूबरू होते हैं प्रदेश की किसी भी लाके कि उस खबर से जो सकारात्मक है और समाच को दिशा देने में मददगार हो सकती है कहते हैं कि बिना किताबों के पुस्तकाले बिना आत्मा के शरीर की तरह है खास कर स्कूलों में तो विद्यार्थियों के पास किताबों का ऐसा खजाना होना चाहिए कि उनका व्यक्तित्व और निखर सके कुछ इसी सोच के साथ नरसिंगपुर में एक शिक्षक ने अपने स्कूल में बुक बैंक बना कर अनूठी पहल की है अब इस पहल से प्रेणा लेकर कलेक्टर ने जिले के सभी स्कूलों में बुक बैंक बनानी की कवायत शिरू कर दी है दरसल नरसिंगपुर जिले के गोटे गाउं विकासखन के एक छोटे से गाउं बोचार के शास्की अमाध्य में कन्या शाला के शिक्षक आनंद नेमा ने पुरानी पुस्तकों से स्कूल में इतना बड़ा बुक बैंक बना दिया है कि अब छात्राओं को किताबों का बोज धोकर स्कूल नहीं लाना पड़ता आकाश्वानी से बात करते हुए श्री नेमा ने बताया कि इस पहल की प्रेणा उन्हें कैसे मिली हर साल बच्चों को किताबे मिलती हैं और वो किताबें बच्चे घरों में रखे रहते थे शाषन का एक आदेश हुआ था कि इसमें पुरानी पुस्तकों को एकठा करना था इस स्कूल में गरीब पचास से ज्यादा च्चात्राएं अध्यन रथ हैं जिन में से कुछ च्चात्राएं पाँच किलोमिटर से भी ज्यादा दूर से आती हैं स्कूल में बुक बैंक होने से नन्हे कंधों से बस्तों का बोज कम करने में भी मदद मिली हैं इस पहल से शिक्षक और छात्राइं तो बेहत उतसाहित हैं ही, साथ ही जिली के कलेक्टर दीपक सक्सेना ने भी इस्टे प्रेणा लेते हुए जिली के सभी स्कूलों में इस सोच को अमल में लाने के नर्देश दिये हैं. एक सकारात्मक सोच और समर्पंड समाज में कितना बदलाव ला सकती है, ये श्वी नेमा ने अपनी इस सराहनिय पहल से साबत कर दिया. उम्मीद है जल्द ही और लोग भी इस से प्रेणा लेते हुए कुछ नया और बेहतर करने की कोशिश करेंगे. नर्सिंगपूर से आशीश जैन की रिपोर्ट के साथ समाचार कक्ष से मैं सेयुक्ता बानर्ची. अब खुद समाचार संक्षेप में. मुरैना जिले के जौरा से दिवंगत कॉंग्रस वधायक बनवारी लाल शर्मा का आज उनके पैत्रिक गाउं जाप थाप में राज के समान के साथ अंतिम संसकार किया जाएगा. दिवास में कल राश्ची एकता शिवर का शुभारंब लोक निर्माण मंत्रुी सजन सिंग वर्मा ने किया. रतलाम में बरबर सभा ग्रह पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के तहट बिटिया समान समार हो आयोजित किया गया. निवाडी में कल सड़क सुरक्षा जागरुकता का रिक्रम का आयोजन हुआ. शिवपूरी जिले के करेरा में कल सबजी मंडी के लिए आरक्षत शास्किय भूमी से अतिक्रमन हटाया गया. और ग्वालियर में आयजद किये जा रहे तांसेंट समार हो के पाचवे और अंतम दन कल संगीत सभा में कलाकारों ने अपनी प्रस्थो दिया दी. अंत में बुलिटन के मुख्य समाचार एक बार फिर. नागरिक्ता संशोधन कानून पर भाजपा का देश्व्यापी जागरुकता अभियान तस दिन में तीन करोड परिवारों से संपर्क का लक्ष कानून के विरोध में कल राजखाट पर धरना देगी कॉंगर्स. खादी सुरक्षा को प्रभावी वनाने के लिए इंदौर जबलपुर सहित पाच शहरों में जल शुरू होंगी पाच नई प्रयोक शालाएं. भुपाल में आज़ित किये जा रहे अंतराश्य वन मेले का आज अंतिम दिन. भारत और वेस्ट इंडीज के बीच नर्नायक तीसरा और अंतिम वन दे आज और हमारी विशेश शुंक लाची खबर में आज आपने सुनी नर्सिंग पुर्जिले में एक शिक्षक द्वारा बुक बैंक बनाने की पहल पर विशेश रिपोर्ट. इस बुलिटन में इतना ही आकाश्वाणी भोपा से अगला प्रादेशिक समाचार बुलिटन सुनिए दो पहर दो बच कर 30 मिनिट पर. नमस्कार.